जय हिंद दोस्तों, स्वागत करती हूँ आपका अपने परिवार एम विद आरवी पर। तो आज हम सीटेट एग्जाम्स के लिए विकास की अवस्थाएँ एक टॉपिक है, इसको देखेंगे और इसके बारे में हम प्रैक्टिस क्वेश्चन करेंगे। तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा और यदि आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे आने वाली नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के पहले क्वेश्चन से। शर्म तथा गर्व जैसी भावना का विकास किस अवस्था में होता है? शैशवावस्था, बाल्यावस्था, किशोरावस्था या वृद्धावस्था? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, किस अवस्था में? बाल्यावस्था में। बाल्यावस्था का टाइम कितना होता है? तो बाल्यावस्था होती है छः से बारह वर्ष और शैशवावस्था तो जीरो से पाँच यानी कि जन्म से पाँच वर्ष तक शैशवावस्था होती है और किशोरावस्था तेरह से अट्ठारह वर्ष किशोरावस्था। आगे देखते हैं अगला क्वेश्चन। तो राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, बाल्यावस्था। अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर टू, अपने विकास के संवेगात्मक विकास के लिए अध्यापक को चाहिए कि वह माता पिता का स्थान हड़पने की कोशिश ना करे। गलत है। अपने शिष्य के प्रति स्नेह तथा प्रेम विकसित करें। वह अपने शिष्य की शरारतों के प्रति भी प्रेम की रवैया अपनाएं। अपने कुछ चुनिंदा शिष्यों के प्रति पक्षपातपूर्ण व्यवहार करें। तो राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, अपने शिष्य के प्रति प्रेम तथा स्नेह विकसित करें। अगला क्वेश्चन देखते हैं। लॉरेंस कोहलबर्ग विकास के किस क्षेत्र में शोध के लिए जाने जाते हैं? संज्ञानात्मक, शारीरिक, नैतिक या गामक? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, नैतिक विकास के लिए जाने जाते हैं। यदि नैतिक दुविधा आ जाए, नैतिक तर्कड़ा आ जाए और नैतिक विकास आ जाए तो इसको हम किस में लगाएंगे? तो लॉरेंस कोहलबर्ग ने दिया था। और संज्ञानात्मक की बात करें तो इसको जीन पियाजे ने दिया था, है ना, जीन पियाजे। अगला क्वेश्चन देखते हैं। निम्न में से कौन सी मूल प्रवृत्ति बच्चों को सीखने के लिए अप्रेरित करने हेतु काम में ली जा सकती? आत्मरक्षा, जिज्ञासा, प्रेषणा या पलायन? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, जिज्ञासा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। हकलाने का मनोवैज्ञानिक कारण है घर तथा विद्यालय का तनावपूर्ण वातावरण, शब्द भंडार अपर्याप्त होना, संवेगों का तीव्र प्रवाह, त्रुटिपूर्ण वाक्य शैली। तो राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, संवेगों का तीव्र प्रवाह। अगला क्वेश्चन देखते हैं। जिस प्रक्रिया में व्यक्ति मानव कल्याण के लिए परस्पर निर्भर रहकर व्यवहार करना सीखता है वह प्रक्रिया है समाजीकरण, वैयक्तिक मूल्य, वैयक्तिक मूल्य या सामाजिक परिपक्वता। तो राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, समाजीकरण। अगला क्वेश्चन देखते हैं। विकास के किस आयाम के संबंध में पियाजे के विचार कोहलबर्ग के समान है? सामाजिक, संवेगात्मक, शारीरिक, ज्ञानात्मक। तो राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, ज्ञानात्मक विकास इन दोनों के समान है। अगला क्वेश्चन देखते हैं।
बाल्यावस्था में सामाजिक विषय के रूप में मुख्य है सामाजिक चेतना का यथेष्ट विकास, बालक बालिकाओं में एक साथ रहने की प्रवृत्ति, अपनी अवस्था के गिरोह से अलग होना, बाल्यावस्था की अंतिम अवस्था में माता पिता में स्वास्थ्य सामंजस्य। तो राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, बालक बालिकाओं में एक साथ रहने की प्रवृत्ति होना। अगला क्वेश्चन देखते हैं। विकास का मनोसामाजिक अवस्था दृष्टिकोण प्रतिपादित किया बंडूरा ने, फ्रायड ने, कोहलबर्ग ने या एरिक्सन ने। तो राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, किसने दिया? एरिक्सन महोदय ने। अगला क्वेश्चन देखते हैं। वृद्धि एवं विकास का मुख्य सिद्धांत है तत्परता का नियम, एकता का नियम, वैयक्तिक अंतर का सिद्धांत या इनमें से सभी। तो राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, वैयक्तिक अंतर का सिद्धांत वृद्धि एवं विकास का मुख्य सिद्धांत है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। विकास शुरू होता है बाल्यावस्था से, प्रसव पूर्व अवस्था से, शैशवावस्था से या पूर्व बाल्यावस्था। तो राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, कहाँ से शुरू हो जाता है विकास? प्रसव पूर्व अवस्था से। अगला क्वेश्चन देखते हैं। किशोरावस्था की अवधि है बारह से उन्नीस वर्ष, दस से चौदह वर्ष, पंद्रह से बीस वर्ष या बीस से पच्चीस वर्ष। तो राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, बारह से उन्नीस वर्ष किशोरावस्था की अवधि है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। दूसरे वर्ष के अंत तक शिशु का शब्द भंडार हो जाता है सौ शब्द, साठ शब्द, पचास शब्द या दस शब्द। राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, सौ शब्द। अगला क्वेश्चन देखते हैं। संवेगों की उत्पत्ति होती है मूल प्रवृत्तियों से, गत्यात्मक क्रियाओं से, पोषण से या कोई नहीं। तो राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, मूल प्रवृत्तियों से। अगला क्वेश्चन देखते हैं। निम्न में कौन सी पूर्व बाल्यावस्था की विशेषता नहीं है? दल या समूह में रहने की, अनुकरण करने की, प्रश्न करने की या खेलने की। राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, दल या समूह में रहने की। ये किससे है? तो ये पूर्व बाल्यावस्था यानी कि शैशवावस्था की बात है ना, शैशवावस्था की, और ये सारी बाल्यावस्था की हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, शैशवावस्था में बालक की कौन सी विशेषताएं पाई जाती हैं? सहयोग लेना, अनुकरण करना, आश्रित होना या ये सभी। राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, ये सभी, यानी कि सहयोग भी लेगा वो, अनुकरण भी करेगा और आश्रित भी होगा, है ना। अगला क्वेश्चन देखते हैं। सामान्य बालक प्राय किस आयु में बोलना सीख जाते हैं? ग्यारह माह, सोलह माह, बीस माह या चौबीस माह। राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, ग्यारह माह में बोलना सीख जाते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं। बच्चे सबसे पहले कौन सी भाषा सीखते हैं? राष्ट्रभाषा, राज्य भाषा, मातृभाषा या सांकेतिक भाषा। राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, सबसे पहले वे मातृभाषा सीखते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं।
बाल मनोविज्ञान के आधार पर कौन सा कथन सत्य है? सभी बच्चे एक जैसे होते हैं, प्रत्येक बच्चा विशिष्ट होता है, कुछ बच्चे विशिष्ट होते हैं या कुछ बच्चे एक जैसे होते हैं। तो राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, प्रत्येक बच्चा एक विशिष्ट होता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है, निम्न में से किस अवस्था में बच्चे अपने समवयस्क समूह के सक्रिय सदस्य हो जाते हैं? सक्रिय की बात कर रहा है, यानी कि वो किसकी बात कर रहा है? तो वो किशोरावस्था की बात कर रहा है। इसकी किशोरावस्था की। तो पूर्व बाल्यावस्था, बाल्यावस्था, किशोरावस्था या प्रौढ़ावस्था। राइट आंसर होगा ऑप्शन सी। कौन सी अवस्था? किशोरावस्था। आगे देखते हैं। थैंक्स. कैसा लगा आज का सेशन? अच्छा लगा है तो हमारे वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और कमेंट करिए। यदि आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए। जय हिंद। थैंक्स.